एक तरफ केंद सरकार और प्रदेश सरकार किसानों की सहायता के लिए बड़े बड़े वादे कर रही है जिससे किसानों को कोई समस्या ना आए वहीं दूसी तरफ कुछ रसूप धारी प्रिशाशन से मिलकर किसान की खड़ी फसल को नस्ट करा देते हैं यह जो मामला हम आपको बताने जा रहे हैं यह मामला थाना चजलैट शेतर के भीगन बुरगाओं का है जहां पर एक स्कूल संचालक ने अधिकारियों से मिलकर एक किसान की खड़ी फसल को नस्ट करा दिया ऐसे में बड़ा सवाल यह है कि किसी किसान की फसल को नस्ट कराना क्या सही है? क्या किसान को पहले सूचित नहीं किया जाना चाहिए था? क्या यह स्कूल संचालक और प्रशाशन की मिली भगत है? ऐसे में कई बड़ी सवाल प्रशाशन पर खड़े होते हैं अब देखना ये होगा कि जब सरकार किसानों के लिए किसान सम्मान ने दी सहज योजना, किसान रणे मोचन योजना और भी बहुत सारी योजनाय चला रही हैं तो वहीं ऐसे में किसान जो प्रशाशन वादिकारियों की मिली भगत से शिकार हो रहा है, जिनको उचित नय नहीं मिल पाता। पलट दवंगाई से नायब तैसिलदार साब मोजूद थे यहीं पर प्रिस पिर्सासन यहीं मोजूद था, सब लोगोंने बोले हमारे तो दवंगाई चलती इनोंने इसाब बर्बाद कर दिया हम सापलट वाद यह हमारा लगबक कोई कंबरती तीन विके करीब है, आदा ए हम लड़ रहे थे इनके साथ साथ हमारी कोई सुनवाई ना हो रही थी, बाइसतारी कोडर हुआ है, इनका हम ने इनसे नकल मागी है कि हम आगज कहीं जामें, हमें कोई मोका ने थी अक्तम हाथ वाज्योत वादी कर लिनोंने, तो इसमें कितने वीगे गन्ना था? इसमें हमारा जी लगवए करीब धाई भीगे करीब हमारा गन्ना था थोड़ा सा हमारा बाजरा था डंगरों के लिए, डंगरों काम खतम कर दें कहीं बाजरा नहीं नहीं बचा। चाहे कहीं भी रहें अपने शहर से जुड़े रहें और अपने शहर की हर ख़बर के लिए डाउनलोड करें लोकल लाइव आप गूगल प्ले पर उपलब्द